हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों पहले तो आपको और आपके परिवार को मेरी तरफ से दिवाली की बहुत सारी शुभकामनाएं। मैं आशा करता हूं कि आपकी ये वाली दिवाली और आने वाले हर त्यौहार बहुत अच्छे जाएंगे, बहुत खुशी से जाएंगे और आप बहुत सारा प्रॉफिट कमाएंगे। तो आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hudco कंपनी के बारे में। उनके जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो आ चुके हैं, जो कि बहुत बेहतरीन रिजल्ट आए हैं। कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट आने से पहले ही कंपनी के शेयर में 4 से 5% तक की रैली देखने को मिली थी। तो चलिए पहले कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो वो इस साल सितंबर 2024 में 2517 हो गई है, जो कि जून के अंदर 2188 करोड़ थी। और अगर इसको आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखना चाहेंगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर ये 1864 करोड़ थी, जो कि सीधा-सीधा लगभग 38 टू 40% तक का जंप हमें देखने को मिलता है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अगर बात करें कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की तो वो 1526 करोड़ है, जो कि पिछले क्वार्टर में 1512 करोड़ था और उससे पहले 1274 करोड़। यानी कि जो कंपनी के क्वार्टरली एक्सपेंसेस और ईयर ऑन ईयर बेस के एक्सपेंसेस हैं वो भी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़े हैं, जो कि एक बहुत पॉजिटिव साइन है। वहीं अगर हम बात करते हैं hudco कंपनी के नेट इंटरेस्ट की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, तो वो भी हमें 27% के इंक्रीज में देखने को मिलता है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, जो कि बढ़कर सात सौ सत्तानवे करोड़ हो चुका है। पिछले साल एनआईआई इस कंपनी का 627 करोड़ था, इसमें हमें 27% की जंप देखने को मिलती है। अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट क्वार्टर टू में 688 करोड़ रहा, जो कि पिछले क्वार्टर जून में पाँच सौ सत्तावन करोड़ था और पिछले साल इन दिनों चार सौ इक्यावन करोड़। हमें प्रॉफिट में भी सीधा-सीधा जंप देखने को मिला है, यानी लेस एक्सपेंसेस, हाई रेवेन्यू और हाई प्रॉफिट हमें देखने को मिला है। और इसके साथ-साथ हमें हाई एनआईआई यानी नेट इंटरेस्ट इनकम भी देखने को मिली है। तो कंपनी के रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए हैं, जिस वजह से आप देखेंगे कि कंपनी का जो शेयर है वो काफ़ी तेज़ी से ऊपर जा रहा है। आज के दिन जब मार्केट खुली तो कंपनी का ओपनिंग प्राइस दो सौ अट्ठारह रुपये था, जो गिर के दो सौ चौदह भी गया और बढ़ते बढ़ते पीक पर दो सौ इक्कीस भी। तो कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है। बाकी आप इस कंपनी के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताएं, ताकि बाकी लोग भी जान सके कि आपकी राय क्या है। और वीडियो एंड करने से पहले एक बार बात कर लेते हैं ईपीएस की, अर्निंग पर शेयर की। तो वो इस कंपनी का पिछले साल इन दिनों में दो रुपये छब्बीस पैसे था, जो कि जून के अंदर दो रुपये अस्सी पैसे हुआ और सितंबर के क्वार्टर टू रिजल्ट में ये तीन रुपये चौवालीस पैसे हैं। तो हमें ईपीएस में भी अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया है। बाकी इस कंपनी को आप अपनी वॉच लिस्ट में रख रख सकते हैं। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते, ये आपकी अपनी मर्जी है। मुझे आपको रिजल्ट बताने थे, मैंने बता दिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना। इसी तरह और कंपनी के एनालिटिक्स और रिव्यू जानने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लेना। तो मैं मिलूंगा आप सबसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।